प्यारे बच्चों, आज हम कक्षा पाँच, विषय हिंदी, पाठ क्रिकेट के महानायक सचिन तेंदुलकर के विषय में पढ़ेंगे। बच्चों, खेलों का हमारे जीवन में बहुत महत्व है। आप सभी के कोई ना कोई प्रिय खेल होंगे। खेल के क्षेत्र में हमारे देश के अनेक खिलाड़ियों ने संसार में अपने देश का नाम ऊँचा किया है। उन्हीं में से एक हैं क्रिकेट के भगवान कहे जाने वाले सचिन तेंदुलकर। आओ उनके बारे में यह पाठ पढ़ें। देश के सर्वोच्च नागरिक सम्मान भारत रत्न से सम्मानित भारत के एकमात्र खिलाड़ी सचिन तेंदुलकर ने यद्यपि क्रिकेट को सदा के लिए अलविदा कह दिया, सदा के लिए अलविदा कह दिया अर्थात क्रिकेट से रिटायरमेंट ले लिया, किंतु आज भी सचिन तेंदुलकर का नाम सुनते ही बच्चे, बूढ़े, जवान सभी के चेहरे खिल उठते हैं। क्रिकेट की चर्चा हो और सचिन का नाम ना आए, ऐसा संभव ही नहीं है। सचिन और क्रिकेट को पर्याय माना, मान लिया गया है। पर्याय का अर्थ होता है एक जैसे अर्थ वाले, अर्थात सचिन और क्रिकेट दोनों एक ही जैसे अर्थ वाले माने गए हैं। भारतीय क्रिकेट के महानायक मास्टर ब्लास्टर सचिन तेंदुलकर दुनिया के सर्वश्रेष्ठ बल्लेबाज माने जाते हैं। उनकी शानदार तकनीक और चमत्कारिक बल्लेबाजी को देखकर लोग आश्चर्यचकित रह जाते थे। अर्थात सचिन तेंदुलकर काफ़ी अच्छे बल्लेबाज माने जाते थे। उन्हें मास्टर ब्लास्टर भी कहा जाता था। भारत क्या दुनिया भर के क्रिकेट प्रेमी उनकी बल्लेबाजी का नज़ारा देखने को उत्सुक रहते थे। लिटिल मास्टर, देखो सचिन को मास्टर ब्लास्टर और लिटिल मास्टर के नाम से भी जाना जाता था। लिटिल मास्टर सचिन का जन्म 24 अप्रैल 1973 में मुंबई में हुआ था। उनके पिता प्रोफेसर रमेश तेंदुलकर मुंबई के कीर्ति कॉलेज में मराठी पढ़ाते थे और उनकी माँ रजनी कोठारी भारतीय जीवन बीमा निगम में कार्य करती थी। अर्थात सचिन के माता और पिता दोनों कार्य करते थे, दोनों जॉब करते थे। सचिन अपने भाई बहनों में सबसे छोटे हैं। उनके दादा ने मशहूर संगीतकार सचिन देव बर्मन के नाम पर ही पोते का नाम सचिन रखा। शायद इसलिए क्रिकेट और परिवार के अलावा सचिन को संगीत सबसे अधिक पसंद है। अर्थात जो सचिन तेंदुलकर हैं, क्रिकेट के अलावा उन्हें संगीत से, म्यूज़िक से भी काफ़ी प्यार है। उन्हें गाने सुनना, म्यूज़िक सुनना अच्छा लगता है।
सचिन ने सबसे पहले जिस गेंदबाज का सामना किया, वह थी उनकी आया लक्ष्मीबाई। माता और पिता दोनों कार्यरत थे। पिताजी उनके प्रोफेसर थे, माता भारतीय जीवन बीमा निगम में कार्य करती थी। इस कारण सचिन की देखभाल के लिए उन्होंने एक आया रखी हुई थी जिसका नाम लक्ष्मीबाई था। तो सचिन ने सबसे पहले जो गेंद का सामना किया वो लक्ष्मीबाई की गेंदों का सामना किया, अर्थात जो लक्ष्मीबाई उनकी आया थी वह उन्हें आ, क्रिकेट खिलाती थी और वह उन्हें गेंद देती थी। तो सबसे पहले क्रिकेट खेलना शुरू उन्होंने अपनी आया के साथ किया। ढाई साल के नन्हे सचिन के लिए वह छत पर प्लास्टिक की गेंद से गेंदबाजी करती और सचिन कपड़े धोने वाले डंडे से गेंदों की ठुकाई करते थे। सचिन के भाई अजीत, जो उनसे उम्र में 11 वर्ष बड़े हैं, स्कूल और कॉलेज की टीम में क्रिकेट खेला करते थे। उनका कहना है कि सचिन बचपन में बड़ा शरारती और चपल चपल का अर्थ होता है चंचल प्रवृत्ति वाला व्यक्ति, कभी एक जगह टिकता नहीं था, चक्कर लगाता रहता था। उसे शुरू में आउटडोर गेम्स पसंद थे। आउटडोर गेम्स अर्थात ऐसे गेम जो कि दरवाजे के बाहर या फिर घर के बाहर खेले जाते हैं। उसमें लड़ने जूझने की प्रवृत्ति, प्रवृत्ति अर्थात मन का झुकाव, ठीक है, उनमें लड़ने जूझने की प्रवृत्ति के साथ दोस्तों के लिए सच्ची लगन और लगाव भी था। सचिन का पहला हीरो खिलाड़ी क्रिकेटर नहीं बल्कि टेनिस का सितारा जॉन मैकनरो था। जॉन मैकनरो की तरह सचिन भी हाथ में टेनिस का बल्ला लिए सिर पर और कलाई पर बैंड बांधे घूमा करते थे। लेकिन टेनिस के प्रति सचिन का लगाव अधिक दिनों तक नहीं टिका और उनका झुकाव क्रिकेट की ओर हो गया। बचपन से ही सचिन का क्रिकेट खेलने का अपना तरीका था। उनके इसी तरीके और लगाव ने उनके भाई अजीत का ध्यान आकर्षित किया। उन्होंने शारदाश्रम विद्या मंदिर के कोच, कोच किसे कहते हैं? कोच का अर्थ होता है जो कि प्रशिक्षण देता है, अर्थात क्रिकेट सिखाने वाला या कोई भी अन्य गेम का प्रशिक्षण देने वाले को बोलते हैं कोच। तो उन्होंने शारदाश्रम विद्या मंदिर के कोच रमाकांत अचरेकर से अपने भाई को क्रिकेट सिखाने का अनुरोध किया। उस समय सचिन बांद्रा में घर के पास ही इंडियन एजुकेशन सोसाइटी के न्यू इंग्लिश स्कूल में पढ़ते थे। उनके ज़्यादातर दोस्त उसी स्कूल में थे। कोच अचरेकर ने सचिन के पिता को उनका दाखिला शारदाश्रम में करवाने की सलाह दी। शारदाश्रम मुंबई में क्रिकेट खिलाड़ी बनाने की फैक्ट्री के नाम से प्रसिद्ध है, अर्थात शारदाश्रम जो स्कूल है मुंबई में, वहाँ बच्चों को क्रिकेट के लिए तैयार किया जाता है।
जो बच्चे क्रिकेट खेलने के इच्छुक हैं या क्रिकेट खेलना चाहते हैं, वो मुंबई के शारदाश्रम स्कूल में दाखिला ले लेते हैं। प्रोफेसर रमेश ने इस बात का निर्णय बेटे पर ही छोड़ दिया। निर्णय का अर्थ होता है फैसला कि शारदाश्रम स्कूल में दाखिला करवाना है या नहीं, यह फैसला उसके पिता ने सचिन पर छोड़ दिया। शारदाश्रम सचिन के घर से बहुत दूर था, साथ ही दोस्तों का साथ छोड़ना भी आसान न था, पर सचिन के लिए क्रिकेट ज़्यादा महत्वपूर्ण था। उन्होंने निर्णय लेने में जरा भी देर नहीं लगाई और इस तरह उनका दाखिला शारदाश्रम में करवा दिया गया। अब शुरू हुआ सचिन का अभ्यास और प्रशिक्षण। प्रतिदिन वह सुबह छः बजे शिवाजी पार्क में नेट अभ्यास के लिए पहुँच जाते और वहाँ से स्कूल। शारदाश्रम शिवाजी पार्क के पास ही था। शाम को स्कूल से लौटकर वे फिर अभ्यास करते। सचिन के चाचा चाची का घर शिवाजी पार्क के पास ही था, अतः सचिन को चाचा के घर ही रहने भेज दिया गया। अपने पिता, भाई और कोच के अलावा सचिन पर जिनका सबसे ज़्यादा प्रभाव पड़ा, उनमें चाचा और चाची भी शामिल हैं। बल्लेबाजी सत्र के दौरान कोच अचरेकन अपने प्रिय शिष्य को बल्लेबाजी के नए नए गुर सिखाते, गुर अर्थात नए नए तरीके बताते। गेंदबाजी के प्रति भी सचिन का आकर्षण शुरू से ही था, अर्थात एक अच्छे बल्लेबाज होने के साथ साथ सचिन एक अच्छे गेंदबाज भी थे। वह भिन्न तरह से मीडियम पेस और लेग स्पिन करते थे। क्षेत्र रक्षण भी वह बड़े मनोयोग से करते थे। मनोयोग का अर्थ होता है पूरे मन से और ध्यान से। क्षेत्र रक्षण होता है फील्डिंग। जब हम क्रिकेट खेलते हैं तो हम देखते हैं कि एक गेंदबाज होता है, एक बल्लेबाज होता है और कुछ क्या होते हैं, गेंद को पकड़ने के लिए कुछ खिलाड़ी पूरे क्षेत्र में या पूरे फील्ड में फैले होते हैं, उन्हें हम बोलते हैं क्षेत्र रक्षण। पहली बार क्रिकेट किट खरीदते समय उनके मन में बड़ा कौतूहल था। कौतूहल का अर्थात होता है नई चीज़ के बारे में जानने की इच्छा रखना। बल्ले पर नज़र पड़ते ही उन्होंने उसे उठा लिया। घुंघरालू बालों वाले छोटे कद के लड़के के लिए वह बल्ला बड़ा और भारी था। भाई और कोच के रोकने पर भी सचिन ने वही बल्ला लिया और उससे खेलना शुरू किया। आज भी सचिन विश्व में सबसे भारी बल्ले से खेलने वालों में से एक माने जाते हैं।
बारह वर्ष की उम्र में सचिन ने पहली बार एफ डिवीज़न के युवा पारसी क्लब की ओर से कांगा लीग में भाग लिया। सचिन की क्रिकेटर के रूप में यह करियर की शुरुआत थी। उन्होंने अपने जीवन का पहला शतक सन उन्नीस सौ पिचासी से छियासी में अंडर 17 के लड़कों के साथ खेलते हुए हैरिस शील्ड टूर्नामेंट में बनाया। अंडर 17 का अर्थ होता है सत्रह साल से उम्र के, सत्रह साल से कम उम्र के बच्चे जो कि क्रिकेट खेलते हैं। क्रिकेट जगत के बड़े-बड़े लोगों का ध्यान इस विस्मयकारी बालक पर केंद्रित हो गया। सन 1988 में हैरिस शील्ड खेलों में ही सचिन ने अपने मित्र और साथी विनोद कांबली की साझेदारी में छह सौ चौंसठ रनों का पहाड़ जैसा विशाल स्कोर खड़ा करके विपक्षी गेंदबाजों के छक्के छुड़ा दिए। सन 1988 से उनासी में गुजरात के खिलाफ खेलते हुए वे किसी प्रथम श्रेणी मैच में खेलने वाले सबसे कम आयु के मात्र 15 वर्ष 232 दिन के क्रिकेटर बने। सचिन के अंतर्राष्ट्रीय करियर की, अंतर्राष्ट्रीय का अर्थ होता है विभिन्न राष्ट्रों के बीच होने वाला क्रिकेट मैच, अर्थात दूसरे देशों के साथ होने वाला। सचिन के अंतर्राष्ट्रीय करियर की शुरुआत उन्नीस सौ उनासी में पाकिस्तान के साथ पहले क्रिकेट टेस्ट मैच के साथ हुई। इस मैच में यद्यपि उन्होंने केवल पाँच रन बनाए, पर आने वाले समय सचिन का था। सत्रह वर्ष की कम उम्र में अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में शतक लगाने वाले वह सबसे कम आयु के दूसरे खिलाड़ी बने। इसके बाद उन्होंने कभी पीछे मुड़कर नहीं देखा। पिछले सभी रिकॉर्ड टूटते गए और नए-नए रिकॉर्ड बनते गए। उन्होंने बहत्तर मैचों में मैन ऑफ द मैच और 19 बार मैन ऑफ द सीरीज का अवार्ड भी प्राप्त किया। एक दिवसीय अंतर्राष्ट्रीय मैचों में दोहरा शतक बनाने वाले वे पहले और 100 अंतर्राष्ट्रीय शतक बनाने वाले एकमात्र खिलाड़ी हैं। टीम इंडिया के लिए खेलते हुए वर्ल्ड कप 2011 जीतना सचिन के जीवन का सबसे यादगार दिन रहा था। दिसंबर 2012 में सचिन ने, सचिन तेंदुलकर ने एक दिवसीय अंतर्राष्ट्रीय मैचों से संन्यास लेने की घोषणा की। अक्टूबर 2013 में उन्होंने टी ट्वेंटी मैचों से भी संन्यास ले लिया और अंत में 16 नवंबर 2013 को मुंबई के वानखेड़े स्टेडियम में वेस्टइंडीज़ के खिलाफ अपना अंतिम और दो शतक मैच खेलकर क्रिकेट के इस महानायक ने क्रिकेट को अलविदा कह दिया, अर्थात क्रिकेट से पूर्ण रूप से संन्यास ले लिया।
सन उन्नीस सौ चौरानबे में क्रिकेट के क्षेत्र में सचिन की उपलब्धियों के लिए उन्हें अर्जुन अवार्ड से सम्मानित किया गया। जो अर्जुन अवार्ड होता है, वो खिलाड़ियों को दिया जाता है। उपलब्धियों का अर्थ होता है प्राप्त करने वाली सफलताएँ या प्राप्तियाँ। सन उन्नीस सौ सत्तानबे से अठानबे में उन्होंने भारत का प्रतिष्ठित प्रतिष्ठित का अर्थ होता है नामी जामी, फ़ेमस, प्रतिष्ठित खेल सम्मान राजीव गांधी खेल रत्न प्राप्त किया। भारत सरकार ने सन 1919 में उन्हें पद्मश्री और सन 2008 में पद्म भूषण की उपाधि से सम्मानित किया। इतना ही नहीं, सन 1914 में उन्हें सरकार ने सर्वोच्च सम्मान भारत रत्न भी प्रदान किया। एक संवेदनशील व्यक्ति, संवेदनशील अर्थात भावुक या फिर अनुभव करने के स्वभाव वाला, एक संवेदनशील व्यक्ति के रूप में सचिन कमजोर और पिछड़े बच्चों की सहायता के लिए अनेक गैर संस्कारी संगठनों से जुड़े हैं। गैर सरकारी जो होती है, एनजीओज होते हैं, नॉन गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन होते हैं, जो कि इनडायरेक्टली सरकार से जुड़े होते हैं। ये संस्थान जो होती हैं ये गरीब बच्चों के लिए या विकलांग बच्चों के लिए होते हैं। वह इस युग के न केवल सर्वश्रेष्ठ बल्लेबाज हैं बल्कि एक अच्छे इंसान भी हैं। आजकल वे भारतीय संसद में राज्यसभा के मनोनीत सदस्य हैं और संसद सदस्य के रूप में अपने उत्तरदायित्वों को निभा रहे हैं। अर्थात सचिन तेंदुलकर जो हैं वो अभी भी अपने क्रिकेट छोड़ने के पश्चात भी अपने पूर्ण, अपना पूरा योगदान देश को दे रहे हैं। तो सचिन तेंदुलकर जो हैं वो हमारे देश के एक बहुत महान व्यक्ति, जिसे क्रिकेट का महानायक कहा जाता है, ठीक है, जिसे भारत रत्न जैसे भारत रत्न, अर्जुन अवार्ड, पद्म भूषण, पद्म रत्न, पद्मश्री और ये राजीव गांधी खेल रत्न जैसे कई सारे पुरस्कारों से भी सम्मानित किया गया। ऐसे एक महान व्यक्ति हैं। ऐसे व्यक्ति होना दुनिया में बहुत ही गौरव की बात है। तो उम्मीद है आपको यह पाठ सचिन तेंदुलकर क्रिकेट के महानायक समझ में आया होगा। अब इस वीडियो को आप देखिए और समझिए। तब तक के लिए धन्यवाद।